अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हुज़मा इरफान, आपकी ऑनलाइन टीचर। हम क्लास वन वाक़फ़ियत आमा की बुक कर रहे हैं। आज हमने आठवां बाब यानी कि चैप्टर नंबर एट करना है, ठीक है? तो चैप्टर नंबर एट का नाम है हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान, ठीक है? तो आज हम हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान जो है इसको रीड करने वाले हैं। तो ये देखा जाए इस बाब के अख्ताम पर आप इस काबिल हो जाएंगे कि लाइक इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आपको ये सब जो बातें हैं इनका नॉलेज हो जाएगा, ठीक है? तो देखते हैं क्या बातें हैं। फर्स्ट वाला पॉइंट देखें, हमारे मुल्क का पूरा नाम और उसके क़याम की तारीख बता सकें। लाइक हमारे मुल्क का पूरा नाम क्या है और क़याम की तारीख, लाइक कब क़याम हुआ। ये जान सके कि हर मुल्क का अपना एक झंडा होता है, जैसे हमारा झंडा है ना, वैसे हर मुल्क का अपना झंडा होता है, ठीक है? तो इस बारे में जान सकेंगे। पाकिस्तान का झंडा बना सकें, लाइक हम ड्रॉ कर सकें। ये जान सकें कि पाकिस्तान के परचम के रंग, चांद और सितारे क्या ज़ाहिर करते हैं। लाइक कि हमें अपने जो है वतन के बारे में सारा नॉलेज हो जाएगा, ठीक है, इस चैप्टर को पढ़ने के बाद। तो चले स्टार्ट करते हैं। तो ये देखें, ये बच्चे बने हुए हैं, इन्होंने पाकिस्तान का झंडा पकड़ा हुआ है, ठीक है। क्या आप जानते हैं कि हमारे मुल्क का पूरा नाम क्या है? अब वो आपसे पूछ रहे हैं कि आप जानते हैं, तो अगर आपको पता है तो आप बता देंगे कि पूरा नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, ठीक है। नहीं पता तो ये देख लेंगे, लिखा हुआ है हमारे मुल्क का पूरा नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, ठीक है। ये चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस पाकिस्तान का क़याम जो है वो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ, इसलिए हम चौदह अगस्त को इसलिए हम चौदह अगस्त को जश्न आज़ादी, लाइक हमें आज़ादी मिल गई, इसका जश्न मनाते हैं। नेक्स्ट पे देखें, ज़ुबानी बताएं आपको पाकिस्तान के कितने शहरों के नाम मालूम हैं, अपने हम जमातों को बताएं। अब वो आपसे पूछ रहे हैं कि आपको पता है, जैसे कि हमारे ये शहर हैं, जैसे कि हम लाहौर में रहते हैं तो आप लोग कराची में रहते होंगे, तो इस तरह आपने शहरों के नाम बताना है जितने आपको पता है। पेशावर, लाइक इस तरह आपको जितने भी नाम पता है ना शहरों के, इस्लामाबाद, तो आपने बताना है अपने दोस्तों को और उनसे पूछना है, ठीक है। तो ये आपने अपने क्लासमेट्स के साथ डिस्कस करना है। नेक्स्ट पे देखिए, हर मुल्क का अपना परचम होता है, लाइक अपना झंडा होता है जो उस मुल्क के वकार की अलामत होता है, लाइक एक सैम्पल होता है जिससे हमें पता चलता है कि ये किस मुल्क का झंडा है, ठीक है। आए मुख्तलिफ ममालिक के परचमों पर एक नज़र डालें तो देखते हैं कि देखिए ये जो फर्स्ट पे आपको फ्लैग नज़र आ रहा है ना, झंडा परचम, ये है सऊदी अरब का, ठीक है। और ये देखिए सेकंड पे ईरान का, ये ईरान का परचम है, ये तुर्की का परचम है, ये चीन और ये नेपाल और ये मलेशिया, ठीक है। तो ये देखें लाइक ये एक सैम्पल्स होते हैं जिनसे हमें पता चलता है कि ये इस कंट्री के परचम हैं। हर मुल्क के परचम में मुख्तलिफ रंग और निशानात का ख़ास मतलब होता है। लाइक लाइक के एक जो झंडा होता है ना, वो उसके अंदर जो निशानात लाइक के ये देखे जाए, जैसे कि चांद और सितारा है और कलर जो है, इनका कुछ ना कुछ मतलब होता है, ठीक है। आए पाकिस्तान के परचम पर नज़र डालते हैं और जानते हैं कि इसके रंगों, चांद और सितारा का क्या मतलब है। तो देखते हैं कि लाइक इस झंडे में ये जो कलर हैं और ये जो निशानात हैं, इनका क्या मतलब है।
परचम का सब्ज रंग मुसलमानों की आबादी को ज़ाहिर करता है, ठीक है? अब वो बता रहे हैं कि जो सब्ज रंग है वो मुसलमानों की आबादी को ज़ाहिर कर रहा है। पाकिस्तान में मुसलमानों की आबादी करीबन 97 फ़ीसद है, ठीक है? 97 अब वो आपको बता रहे हैं कि तकरीबन इतनी है। परचम का सफ़ेद रंग दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वालों को ज़ाहिर करता है। पाकिस्तान में तमाम मज़ाहिब के लोग अमन और खुशहाली से रहते हैं। लाइक कि पाकिस्तान जो है उसमें दूसरे मज़ाहिब की रिस्पेक्ट की जाती है और पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करते हैं। परचम में सफ़ेद रंग का चाँद तरक्की और पाँच कोनों वाला सितारा रोशनी और इल्म को ज़ाहिर करता है, ठीक है? अब आपको पता चल गया कि रंगों और निशानात का क्या मतलब है। अब वो बता रहे हैं कि जो चाँद सितारा बना हुआ है ना, चाँद तरक्की और जो सितारा है वो रोशनी और इल्म को ज़ाहिर करता है, ठीक है? अब ये देखिए एक सरगर्मी आ गई है, परचम के रंग और उसकी अलामात को उसके मतलब से मिलाएँ। लाइक वो कह रहे हैं अब आपको पता चल गया है ना, तो आपने हमें बताना है परचम में रंग और अलामात मतलब। लाइक के जो रंग और अलामात है उनका क्या मतलब है। सब्ज रंग का क्या मतलब है? मुसलमान आबादी, ठीक है, कि हम मुस्लिम हैं। सफ़ेद रंग का क्या मतलब है? दीगर मज़ाहिब के पाकिस्तानी, लाइक के दूसरे मज़ाहिब के जो पाकिस्तानी लोग हैं, ठीक है। चाँद, चाँद से क्या मुराद है? तरक्की। सितारा, सितारा से मुराद है रोशनी और इल्म, ठीक है। तो इस तरह से आपने मैचिंग कर देनी है। नेक्स्ट पे देखिए एक सरगर्मी आ गई है, सवाल है हमने जवाब लिखने हैं, ठीक है। हमारे मुल्क का पूरा नाम क्या है? हमारे मुल्क का पूरा नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। हम किस तारीख को जश्न आज़ादी मनाते हैं? हम चौदह अगस्त को जश्न आज़ादी मनाते हैं, लाइक ठीक है, फोर्टीन अगस्त को हम जश्न आज़ादी मनाते हैं। नेक्स्ट पे देखे जाए पाकिस्तान के परचम में रंग भरें। अब आपने पीछे देखा है ना कौन से रंग थे, इधर वाइट ही होता है और इधर ग्रीन और स्टार और मून भी वाइट ही रहते हैं, ठीक है। तो आपने सिर्फ इधर ग्रीन करना है, ठीक है। लास्ट पे देखे जाए आज़ाद जम्मू कश्मीर के परचम में रंग भरें। अब आज़ाद जम्मू कश्मीर के परचम का अगर आपको कलर नहीं पता तो ये मैं तस्वीर दे रही हूँ ऊपर, इसको देख के आपने इसमें रंग भर देने हैं, ठीक है। तो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। I hope guys आप लोग को पता चल गया होगा कि इस चैप्टर की रीडिंग कैसे करनी है और इसको सॉर्ट आउट कैसे करना है, इसकी जो एक्टिविटीज़ हैं। Thanks for watching, thank you so much. Video अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।